नमस्कार, जय हिंद। All Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल आप सभी देख रहे हैं। मेरा नाम है सुजीत पांडे। यहाँ पर आपके लिए gk, gs और जीए मतलब general knowledge, general awareness, general science के क्वेश्चन लेकर आ गए हैं। आप जिस भी स्टेट से हैं, जिस भी राज्य से हैं या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट की तैयारी कर रहे हैं, ssc gd का एग्जाम है, पटवारी का एग्जाम है, मद्य निषेध का एग्जाम है, यूपी में बहुत सारे एग्जाम है, राजस्थान में बहुत सारे एग्जाम है, किसी भी स्टेट के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आपको ये पूरे क्वेश्चन आ सकते हैं। बिल्कुल शानदार क्वेश्चन है, अच्छे से याद कर लेना। हमारे चैनल पर कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन कराए जाते हैं, तो बिना देर किए हुए, बिना समय बर्बाद किए हुए करते हैं स्टार्ट वीडियो को। पहला क्वेश्चन, टुंड्रा प्रकार की जलवायु किस महादेश में पाई जाती है? चाहे महादेश है चाहे महाद्वीप, वो एक ही है। तो टुंड्रा प्रकार की जलवायु ये आपकी यूरोप महाद्वीप में या महादेश में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। भारत का उनतीसवां राज्य कौन सा बना था? तो भारत का उनतीसवां राज्य बना है आपका तेलंगाना। तेलंगाना जो है उनतीसवां राज्य बना था। तेलंगाना की राजधानी आप बताएंगे हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके क्या है तेलंगाना की राजधानी। अरावली पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो अरावली पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी आपकी गुरु शिखर चोटी। ऑप्शन नंबर बी गुरु शिखर चोटी राइट आंसर है। जब लंदन में पहली बार गोलमेज सम्मेलन बुलाई गई थी उस समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? तो सबसे पहले गोलमेज सम्मेलन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस कहा जाता है, लंदन में हुआ था। और उस समय लंदन जो ब्रिटिश थे वो प्रधानमंत्री थे, पीएम थे Ramsay MacDonald. Option number A यहां पर राइट आंसर है। धन विधेयक कहां पेश किया जाता है? तो धन विधेयक जो होता है ये आपका लोकसभा में पेश किया जाता है। Option number B Lok Sabha right answer हो जाएगा। मैं कुछ कुछ क्वेश्चन आपसे पूछूंगा बीच में, सभी कोशिश करना जवाब देने का, ठीक है। सभी क्वेश्चन आपको फंस सकते हैं जो पूछूंगा वो भी। रेडिफ मेल के संस्थापक कौन थे? तो रेडिफ मेल के संस्थापक, इस प्रश्न का आंसर आप बताओगे, ठीक है। रेडिफ मेल के संस्थापक कौन थे? कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना। ठोस से सीधे गैस में परिवर्तन क्या कहलाता है? तो ठोस से सीधे गैस में परिवर्तन, इसको ऊर्ध्वपातन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए ऊर्ध्वपातन राइट आंसर है। गांधी सागर बांध किस परियोजना का हिस्सा है? तो गांधी सागर बांध जो है आपका ये चंबल परियोजना का हिस्सा है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी चंबल परियोजना राइट आंसर है। किस संविधान संशोधन विधेयक द्वारा संसद ने मतदान की आयु 21 से 18 वर्ष कर दी थी? तो मतदान की आयु 21 वर्ष से 18 वर्ष, ये आपका इकसठवां संविधान संशोधन था। ऑप्शन नंबर यहां पर ए राइट आंसर हो जाएगा। गुलाम वंश का अंतिम शासक कौन था? तो गुलाम वंश का आखिरी शासक था आपका क्यूमर्स। ऑप्शन नंबर यहां पर भी क्यूमर्स ये गुलाम वंश का आखिरी शासक था। सबसे कम वन किस राज्य में पाए जाते हैं? तो सबसे कम वन जो हैं यहाँ पर जो ऑप्शन दिए हैं, हरियाणा में सबसे कम वन है। Option number D Haryana right answer है।
दिल्ली सल्तनत के तहत कुल कितने राजवंशों ने शासन किया? तो दिल्ली सल्तनत में टोटल पांच राजवंश हुए। ऑप्शन नंबर यहां पर भी पांच राजवंश दिल्ली सल्तनत के लिए राइट आंसर हो जाएगा। सबसे बड़ा स्तनधारी या मेमल कौन है? तो सबसे बड़ा जो स्तनधारी या मेमल है ये आपका blue whale, option number A blue whale right answer है। निम्नलिखित में से कौन एक अर्ध विकसित बच्चे को जन्म देता है? तो एक अर्ध विकसित बच्चे को जन्म देता है kangaroo, option number C kangaroo जो है ये एक अर्ध विकसित बच्चे को जन्म देता है। तुगलक वंश का आखिरी या अंतिम शासक कौन था? तो तुगलक वंश का आखिरी शासक था आपका नसीरुद्दीन महमूद, ऑप्शन नंबर यहां पर सी नसीरुद्दीन महमूद राइट आंसर है। संगमरमर का सूत्र क्या होता है? तो संगमरमर जो होता है ये होता है आपका C A C O three, option number A ये संगमरमर का सूत्र है C A C O three. Bharat में आजादी के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो भारत में जब आजादी मिली थी उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष थे आपके J B Kripalani ji, option number यहां पर सी जे बी कृपलानी जी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। मोहम्मद गजनवी के साथ भारत आने वाला इतिहासकार कौन था? तो मोहम्मद गजनवी के साथ जो भारत आया था इतिहासकार उसका नाम था अल बरूनी, ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। गुलाम वंश का संस्थापक किसे माना जाता है? तो जो गुलाम वंश है उसका संस्थापक कुतुबुद्दीन ऐबक को माना जाता है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी कुतुबुद्दीन ऐबक राइट आंसर है प्रश्न के लिए। भारतीय रेल संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो भारतीय रेल संग्रहालय ये आपका नई दिल्ली में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी नई दिल्ली राइट आंसर है। कार्ल मार्क्स किस देश से संबंधित है? तो कार्ल मार्क्स जो है ये आपके जर्मनी से संबंधित है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी जर्मनी राइट आंसर है प्रश्न के लिए। सैयद वंश के संस्थापक किसे माना जाता है? तो जो सैयद वंश है उसके संस्थापक माना जाता है आपका, यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? खिज्र खां, ऑप्शन नंबर यहां पर ए खिज्र खां प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों आप क्वेश्चन देख रहे होंगे कितने शानदार क्वेश्चन है। आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसमें ये क्वेश्चन आपको आ सकते हैं। दोस्तों अच्छे से इस क्वेश्चनों को लगा लीजिए, जो पढ़ने वाले बच्चे हैं उनके लिए हमने जो अभी जैसे हम 100 या 50 क्वेश्चन पढ़ाते हैं, हमने टोटल 10,000 क्वेश्चन निकाल लिए हैं जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। इसकी बना ली है पीडीएफ। पीडीएफ कैसी होती है आपको पता होगा, व्हाट्सएप पर आप लोग देखते होंगे, व्हाट्सएप पर खुल जाती होगी किताब, ई बुक जिसको बोलते हैं, मतलब व्हाट्सएप पर आप इस पीडीएफ को पढ़ सकते हैं। ये पीडीएफ आप सभी को मिल सकती है, नए स्टूडेंट पुराने स्टूडेंट सभी को। इस पीडीएफ की कीमत है तीन सौ रुपये, लेकिन अभी ये निन्यानवे रुपये में सबको मिल रही है। निन्यानवे रुपये में आपको दस हज़ार gk gs के क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, जो शिद्दत से पढ़ने वाले बच्चे जिनको अपनी gs स्ट्रॉन्ग करनी है, gk स्ट्रॉन्ग करनी है, मतलब यदि आपने ये दस हज़ार क्वेश्चन लगा लिए ना तो आपकी gk तो बहुत शानदार हो जाएगी। हर एग्जाम में जहां पर gk आते हैं ना आपको ये क्वेश्चन फंसेंगे। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे पटवारी की कर रहे हो, चाहे आप एसएससी जीडी की कर रहे हो, मद्य निषेध की कर रहे हो, फायरमैन की कर रहे हो, जहां जहां स्टेट लेवल पर भी एग्जाम निकले हैं, यूपी, बिहार, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, दिल्ली और आपका सेंट्रल लेवल का भी एसएससी जीडी, एसएससी सीजीएल। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है, पढ़ने वाले बच्चे जरूर ले लेना, आपकी gk बिल्कुल एक नंबर हो जाएगी यदि ये आपने दस हज़ार क्वेश्चन कर लिए। आपको पेमेंट कैसे करना है तो फोन पे, गूगल पे, पेटीएम के माध्यम से पेमेंट कर सकते हो। नीचे आपको नंबर दिख रहा होगा, इस पे फोन पे, गूगल पे, पेटीएम चलता है, इस पे आप पेमेंट कर सकते हो और हमें स्क्रीनशॉट भेज देना व्हाट्सएप पर, तो आपको पीडीएफ मिल जाएगी। अग्निशमन वस्त्र किसके बने होते हैं? तो जो अग्निशमन वस्त्र होते हैं ये आपके बने होते हैं एस्बेस्टॉस के। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए, एस्बेस्टॉस प्रश्न के लिए अग्निशमन के वस्त्र के लिए राइट आंसर हो जाए। लोधी वंश के अंतिम शासक कौन थे? तो लोधी वंश का आखिरी शासक था आपका, यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर इब्राहिम लोधी। ये लोधी वंश का आखिरी शासक था। आपको कमेंट करके बताना है लोधी वंश का सबसे पहला शासक कौन था, ठीक है। लोधी वंश की स्थापना किसने की, कमेंट करके बताओ। पौधे का विकास सबसे अधिक किस ऋतु में होता है? तो पौधे जो होते हैं सबसे अधिक इनका विकास होता है वर्षा ऋतु में। ऑप्शन नंबर सी वर्षा ऋतु राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसकी इकाई होती है? तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो है आपकी ये विद्युत ऊर्जा की इकाई होती है। ऑप्शन नंबर ए विद्युत ऊर्जा की इकाई होती है इलेक्ट्रॉन वोल्ट। पागल बादशाह के नाम से किसे जाना जाता था? तो पागल बादशाह कहा जाता था एमबीटी को। एमबीटी मतलब मोहम्मद बिन तुगलक को पागल बादशाह कहा जाता था। Option number C Muhammad bin Tughlaq right answer है। फुटबॉल में कौन सा, फुटबॉल में कौन सी गैस भरी होती है? तो फुटबॉल में आपकी हीलियम गैस भरी होती है। Option number D helium gas right answer हो जाएगा। पंजशीर घाटी कहां पर स्थित है? तो पंजशीर होना चाहिए यहां पर, पंजशीर सही कर लेना। यह है आपकी अफगानिस्तान में। ऑप्शन नंबर बी अफगानिस्तान में स्थित है पंजशीर घाटी। कृष्णदेव राय किसके समकालीन थे? तो कृष्णदेव राय यहां पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन के अनुसार ये थे आपके बाबर के समकालीन। ऑप्शन नंबर यहां पर भी बाबर के समकालीन थे कृष्णदेव राय। मालप्रभा परियोजना ये कहां पर स्थित है? तो मालप्रभा परियोजना ये आपकी स्थित है कर्नाटका में। यहां पर ऑप्शन नंबर आपका ए कर्नाटक प्रश्न के लिए मालप्रभा परियोजना के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारत में संघ शासित प्रदेशों की कुल संख्या कितनी है? तो भारत के अंदर जो संघ शासित प्रदेश हैं इसको आप कमेंट करके बताओ। भारत में कितनी, कितने राज्य हैं और कितने संघ शासित प्रदेश, कमेंट करके बताओ। देखते हैं आप में से किस किस को पता है। रेलवे पहिया और धुरी का निर्माण कहाँ करता है? तो रेलवे पहिया जो बनते हैं रेलवे में और धुरी, इसका निर्माण होता है बेंगलुरु में। Option number C Bengaluru right answer हो जाएगा। अधिकांश मौसमी घटनाएं किस मंडल में घटित होती हैं? तो अधिकांश मौसमी घटनाएं ये आपकी क्षोभ मंडल में घटित होती हैं। ऑप्शन नंबर डी क्षोभ मंडल राइट आंसर है। डीजल इंजन का निर्माण निम्नलिखित में से कहाँ होता है? तो डीजल इंजन बनारस में इसका निर्माण होता है, Banaras, option number C Banarasi right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, न्यूट्रॉन कैसा कण होता है? तो आपका न्यूट्रॉन ना ये पॉजिटिव होता है ना नेगेटिव, आवेशहीन कण है न्यूट्रॉन। ऑप्शन नंबर ए आवेशहीन कण है न्यूट्रॉन। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है? तो बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान ये आपका पड़ता है कर्नाटक राज्य में। ऑप्शन नंबर ए कर्नाटक राज्य राइट आंसर है। सर्वाधिक मात्रा में भूपर्पटी पर पाए जाने वाला तत्व कौन सा है? तो सबसे ज्यादा मात्रा में भूपर्पटी पर पाई जाता है ऑक्सीजन। ऑप्शन नंबर यहां पर डी ऑक्सीजन प्रश्न के लिए राइट आंसर है। कोनेन किससे प्राप्त किया जाता है? तो कोनेन जो है ये आपकी सिनकोना की छाल से प्राप्त किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी सिनकोना की छाल राइट आंसर है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो है इसकी स्थापना 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुई थी। ऑप्शन नंबर यहां पर सी 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी प्रश्न के लिए राइट आंसर है। किस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होगा? तो सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य होगा आपका लाल रंग का। ऑप्शन नंबर बी ये लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया है आपसे ब्लैक पैगोडा का मंदिर किस राज्य में पड़ता है? तो ब्लैक पैगोडा जो मंदिर है ये आपका उड़ीसा में पड़ता है। इसका दूसरा नाम और क्या है कमेंट करके बताओ। ब्लैक पैगोडा किस मंदिर को कहा जाता है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आंसर दीजिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा, सिखवाद का पतन किस सदी में हुआ था? तो सिखवाद का आपका जो पतन हुआ था राइट आंसर हो जाएगा ये हुआ था आपका पंद्रहवीं सदी में। ऑप्शन नंबर यहां पर सी पंद्रहवीं सदी राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। बांग्लादेश की संसद को क्या कहा जाता है? तो जो बांग्लादेश है उसकी संसद को कहा जाता है आपका जातीय संसद। ऑप्शन नंबर ए जातीय संसद ये बांग्लादेश की संसद है। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया है विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो विश्व बैंक का जो मुख्यालय है ये आपका पड़ता है वॉशिंगटन डीसी में। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी वॉशिंगटन डीसी में विश्व बैंक का मुख्यालय पड़ता है। लाल फूल को हरे शीशे में देखने पर किस रंग का दिखाई देगा? तो लाल फूल को यदि आप हरे शीशे में देखेंगे तो वो आपको काले कलर का दिखाई देगा। ऑप्शन नंबर ए काला कलर राइट आंसर है। शतरंज बोर्ड में कितने वर्ग होते हैं? तो शतरंज का जो बोर्ड होता है चेस जिसको बोलते हैं, उसमें चौंसठ खाने होते हैं। आठ आठ की लाइन होती है, चौंसठ आठ अठाइयाँ चौंसठ खाने होते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कहां पर की गई थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना की गई थी ये आपकी मुंबई में की गई थी। ऑप्शन नंबर यहां पर डी मुंबई प्रश्न के लिए राइट आंसर है। आपको कमेंट करके बताना है कि कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है इस प्रश्न का आंसर। केनान शब्द किस खेल से संबंधित है? तो केनान शब्द जो है ये आपका स्नूकर से संबंधित शब्द है। ऑप्शन नंबर ए स्नूकर प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। चंद्र ग्रहण किस दिन घटित होता है? तो चंद्र ग्रहण जो आपका है ये आपका पूर्णिमा को घटित होता है। ऑप्शन नंबर यहां पर बी, पूर्णिमा को चंद्र ग्रहण घटित होता है। बेगम अख्तर का संबंध किस क्षेत्र से है? तो बेगम अख्तर ये फेमस है गायन क्षेत्र में। ऑप्शन नंबर यहां पर सी, गायन क्षेत्र में बेगम अख्तर संबंधित है इससे। कांग्रेस का नाम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस किसके द्वारा रखा गया था? तो कांग्रेस का नाम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस दादा भाई नौरोजी ने यह नाम रखा था। Option number B, Dadabhai Naoroji के द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस नाम दिया गया था। निकोटीन का मुख्य स्रोत क्या है? तो निकोटीन जो है आपका, उसका मुख्य स्रोत यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं तंबाकू, निकोटीन का मुख्य स्रोत है। ऑप्शन नंबर सी तंबाकू राइट आंसर है। किसी वस्तु का भार चंद्रमा पर क्या होगा? तो किसी भी वस्तु का भार चंद्रमा पर आपका घट जाएगा, याद रखना, चंद्रमा पर किसी भी वस्तु का भार घट जाएगा। ऑप्शन नंबर बी। राज्यसभा का अध्यक्ष कौन होता है? तो जो राज्यसभा होती है उसका अध्यक्ष होता है आपका उपराष्ट्रपति। ऑप्शन नंबर डी उपराष्ट्रपति राइट आंसर है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो है इसके संस्थापक थे आपके ए ओ ह्यूम। ऑप्शन नंबर यहां पर भी ए ओ ह्यूम राइट आंसर हो जाएगा। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको ये क्वेश्चन पूछा भी था कि कमेंट करके बताना भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे। अमोनिया गैस को बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? तो अमोनिया गैस जो है यहां पर राइट आंसर हो जाएगा लोहे के चूर्ण का प्रयोग किया जाता है अमोनिया गैस को बनाने में। ऑप्शन नंबर ए लोहे का चूर्ण राइट आंसर हो जाएगा। कंप्यूटर का आईसी चिप जो रहता है ये आपका किसका बना होता है? तो कंप्यूटर का जो आईसी चिप रहता है ये आपका बना होता है सिलिकॉन का। ऑप्शन नंबर यहां पर सी, सिलिकॉन का बना होता है कंप्यूटर का आईसी चिप। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा पहली बार पूर्ण स्वराज की मांग कहां के अधिवेशन में की गई थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी लाहौर के अधिवेशन में। ऑप्शन नंबर यहां पर डी लाहौर का अधिवेशन राइट आंसर है। नेत्रावती नदी किस ओर प्रवाहित होती है? तो नेत्रावती नदी ये बहती है आपकी दक्षिण की तरफ। ऑप्शन नंबर यहां पर डी दक्षिण की तरफ बहेगी नेत्रावती नदी। चाय का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो चाय का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है आपका असम राज्य। ऑप्शन नंबर यहां पर ए असम राज्य राइट आंसर है। सुपरसोनिक विमान किस मंडल को हानि पहुंचाता है? तो सुपरसोनिक विमान ये आपका आयन मंडल को हानि पहुंचाता है। ऑप्शन नंबर बी आयन मंडल राइट आंसर है।
पानी के अंदर ध्वनि सुनने वाला यंत्र कौन सा है? तो पानी के अंदर यदि आपको ध्वनि सुनना है तो हाइड्रोफोन यूज होता है, ऑप्शन नंबर सी। हाइड्रोफोन के द्वारा पानी के अंदर ध्वनि सुनी जा सकती है। ऑक्सीजन एवं नाइट्रोजन दोनों मिलाकर कितने प्रतिशत हवा मात्रा हवा में मौजूद है? तो ऑक्सीजन और नाइट्रोजन को मिला लेंगे तो निन्यानवे प्रतिशत हवा जो है ऑक्सीजन और नाइट्रोजन को मिलाकर है। अच्छा, ज्यादा क्या है वायुमंडल में, ऑक्सीजन या नाइट्रोजन? कमेंट करके बताओ। ज्यादा क्या है, ऑक्सीजन ज्यादा है वायुमंडल में या नाइट्रोजन? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके इसका आंसर देना। संगमरमर का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो संगमरमर का सबसे बड़ा उत्पादक जो राज्य है यह है आपका राजस्थान राज्य। ऑप्शन नंबर बी राजस्थान राज्य राइट आंसर है। रुपया नाम का सिक्का भारत में सर्वप्रथम किसके शासनकाल में ढाला गया था? तो रुपया नाम का सिक्का सबसे ज्यादा ढाला गया था आपका शेर शाह सूरी के समय में। Option number C Sher Shah Suri right answer है। चीन का अशोक किस नदी को कहा जाता है? तो चीन का अशोक कहा जाता है आपका ह्वांगहो नदी को। ऑप्शन नंबर ए ह्वांगहो नदी राइट आंसर है। भारत में अद्वैतवाद का सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया था? तो भारत के अंदर अद्वैतवाद का जो सिद्धांत है ये शंकराचार्य जी के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। Option number C right answer है। सूर्य के ऊर्जा का स्रोत इनमें से क्या है? तो सूर्य के ऊर्जा का स्रोत यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, नाभिकीय संलयन, ये सूर्य के ऊर्जा का स्रोत है। धनिया का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है इनमें से? तो धनिया का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य जो है, यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राजस्थान राज्य, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर है। भारत के प्रथम फील्ड मार्शल कौन थे? तो भारत के सबसे पहले फील्ड मार्शल थे आपके S H F J Manekshaw, option number यहाँ पर ए राइट आंसर है। किस बीमारी को काली मौत के नाम से जाना जाता है? तो काली मौत के नाम से जाना जाता है प्लेग बीमारी को। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी प्लेग बीमारी राइट आंसर है। घाना का पुराना नाम क्या है? तो घाना, घाना का पुराना नाम है आपका गोल्ड कोस्ट। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी गोल्ड कोस्ट, ये घाना का पुराना नाम है। अल्पसंख्यकों के लिए सबसे पहली बार प्रथम राष्ट्रीय आयोग किस वर्ष बनाया गया था? तो अल्पसंख्यकों के लिए राष्ट्रीय आयोग बनाया गया था उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर है। डो जोन्स कहाँ का शेयर सूचकांक है, मूल्य सूचकांक है? तो डाउ जोन्स या डो जोन्स बोला जाता है। यह आपका न्यूयॉर्क का, न्यूयॉर्क का शेयर सूचकांक है। जीरा का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो जीरे का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है आपका राजस्थान राज्य। ऑप्शन नंबर डी राजस्थान राज्य राइट आंसर है। लीची का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो लीची का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है आपका बिहार राज्य। ऑप्शन नंबर बी बिहार राज्य राइट आंसर हो जाएगा। लहसुन का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो लहसुन सबसे ज्यादा होती है गुजरात राज्य में। ऑप्शन नंबर ए गुजरात राज्य राइट आंसर है।
नास्डेक किस देश का शेयर मूल्य सूचकांक है? तो नास्डेक ये आपका यूएसए का शेयर मूल्य सूचकांक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी यूएसए राइट आंसर है प्रश्न के लिए। हड़प्पा सभ्यता के किस स्थान से कांसे की बनी नर्तकी की मूर्ति मिली है? तो नर्तकी की मूर्ति मिली है कांसे की बनी मोहनजोदाड़ो से। Option number C Mohenjodaro right answer है। केला का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो केले का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य जो है वो है आपका महाराष्ट्र राज्य। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी महाराष्ट्र राज्य राइट आंसर है। हर्ष ने अपनी दूसरी राजधानी किसे बनाया था? तो हर्ष की जो दूसरी राजधानी थी ये थी आपकी Kannauj. Option number A Kannauj जो है ये हर्ष की दूसरी राजधानी थी। अनार का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो अनार का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है आपका महाराष्ट्र राज्य। ऑप्शन नंबर सी महाराष्ट्र राज्य राइट आंसर है। मिड डेक्स ये किस देश का शेयर मूल्य सूचकांक है? तो मिड डेक्स ये आपका जर्मनी का शेयर मूल्य सूचकांक है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है। आंवला का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो आंवले का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है आपका Uttar Pradesh. Option number B Uttar Pradesh right answer है। संसद में आम बजट को कौन प्रस्तुत करता है? तो संसद के अंदर जो आम बजट होता है उसको वित्त मंत्री प्रस्तुत करते हैं। ऑप्शन नंबर सी वित्त मंत्री राइट आंसर है। जमली कमली मस्जिद का निर्माण कब हुआ था? तो जमली कमली जो मस्जिद है ये 1528 में इसका निर्माण हुआ था। ऑप्शन नंबर बी 1528 राइट आंसर हो जाएगा। निक्की कहाँ का शेयर मूल्य सूचकांक है? तो जो निक्की है ये आपका टोक्यो का शेयर मूल्य सूचकांक है। भारत का क्या है? भारत में सेंसेक्स और निफ्टी चलता है। सेब का उत्पादक राज्य, से सेब का उत्पादन किस राज्य में सर्वाधिक होता है? तो सेब जो है आपका दो राज्य हैं आगे पीछे होते रहते हैं, एक तो जम्मू कश्मीर और दूसरा हिमाचल प्रदेश। कभी हिमाचल प्रदेश आगे हो जाता है, लेकिन अभी जो है जम्मू कश्मीर, जब आप एग्जाम देने जाओ एक बार चेक कर लेना। वायुमंडल में CO2 की मात्रा कितने प्रतिशत होती है? तो वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड 0.03 प्रतिशत है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है। शिक्षा को किस सूची में रखा गया है? तो शिक्षा को रखा गया आपका समवर्ती सूची में। ऑप्शन नंबर ए समवर्ती सूची राइट आंसर है। शिवाजी का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो शिवाजी का जन्म हुआ था आपका शिवनेर के दुर्ग में या शिवनेर के किले में। Option number A Chhatrapati Shivaji Maharaj का जन्म शिवनेर दुर्ग। एंटीसेप्टिक सर्जरी विधि की खोज किसने की? तो एंटीसेप्टिक सर्जरी विधि की जो खोज की थी लिस्टर के द्वारा की गई थी। Option number B Lister right answer है प्रश्न के लिए। बयालीसवां संविधान संशोधन किस वर्ष किया गया था? तो बयालीसवां संविधान संशोधन जो किया गया था यह हुआ था आपका सन 1976 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर हो जाएगा। चेचक के टीके की खोज किसने की? तो चेचक का जो टीका है इसकी खोज की है एडवर्ड जेनर के द्वारा। Option number C Edward Jenner right answer है।
चुनाव आयोग का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो चुनाव आयोग का जो मुख्यालय है ये आपका नई दिल्ली में पड़ता है। ऑप्शन नंबर यहां पर डी, नई दिल्ली, प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। जब शुद्ध जल में डिटर्जेंट डाला जाता है तो उसके पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो शुद्ध जल में जब भी आप डिटर्जेंट मिलाओगे तो उसका जो पृष्ठ तनाव है वो कम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी, पृष्ठ तनाव कम हो जाएगा। भारत में सहायक संधि का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? तो भारत के अंदर जो सहायक संधि थी उसका सबसे पहले जो प्रयोग किया गया ये किया गया था आपका ड्यूप्ले के द्वारा। Option number D, Dupleix right answer है। बराक ओबामा का संबंध किस दल से है? तो बराक ओबामा, इनका संबंध है आपका डेमोक्रेटिक पार्टी से। Option number A democratic party से संबंधित है Barack Obama ji. Cellular jail का अन्य किस नाम से जाना जाता है सेलुलर जेल को? तो सेलुलर जेल को काला पानी के नाम से जाना जाता है। पहले जो है काला पानी की सजा दे दी गई, सुना होगा, तो यहीं भेज दिया जाता था। पंचशील समझौता किन दो देशों के बीच संपन्न हुआ? तो पंचशील समझौता भारत और चीन के बीच में सम, जो है संपन्न हुआ। ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। और ये रहा आज का आखिरी क्वेश्चन। आखिरी क्वेश्चन में पूछा गया फ्रांस की राजधानी कहां पर स्थित है? तो फ्रांस की जो राजधानी है ये आपकी पेरिस में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए पेरिस, ये फ्रांस की राजधानी है। आपके लिए सरप्राइज क्वेश्चन है कि पेनिसिलिन की खोज इनमें से किसके द्वारा की गई थी? आपको इस प्रश्न का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि पेनिसिलिन की खोज किसके द्वारा की गई थी। आपको मैं दो ऑप्शन दे रहा हूं, ल्यूवेन हॉक या फिर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। इनमें से जो भी आपको आंसर लग रहा है कमेंट बॉक्स में अपना आंसर दीजिए। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। जिसको भी पीडीएफ चाहिए, gk gs बिल्कुल स्ट्रांग हो जाएगी, पीडीएफ जरूर परचेस करना। निन्यानवे रुपए में दस हजार क्वेश्चन में आपको मिल जाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।